हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel mkhan classes में। आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास 9 का Exercise 7.1 का Question 3। इस क्वेश्चन में दिया हुआ है AD and BC are equal perpendiculars to a line segment AB। कह रहे कि AD और BC जो है, AD और BC दोनों एक ही लाइन पर परपेंडिकुलर है, यानी कि एक लाइन जो परपेंडिकुलर है AB, उसी पर दोनों क्या है, लाइन है, यहाँ पर जुड़े हुए हैं और दोनों क्या है, इक्वल हैं, यानी कि AD और BC ये हमें पहले से गिवन है। आगे so that CD bisects AB, हमको प्रूव करना है कि जो यहाँ पर CD जो है, CD AB को बाइसेक्ट कर रही है, यानी कि हमको प्रूव करना है OA equal to OB या फिर OB equal to OA। हमको इस लाइन को और इस लाइन को इक्वल प्रूव करना है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए प्रूव करते हैं। तो लिखेंगे हम लोग यहाँ पर in triangle O C B, O C B हम ये ट्रायंगल ले रहे हैं, एंड ट्रायंगल ओ डी ए, देख सकते हैं O D A, O C B और ओ डी ए। ठीक है, अब इसमें हमको क्या-क्या है पहले से पता, तो इसको सही से देखिए फिगर को, तो आप लोगों को Chapter 6 में बताया गया है इंट्रोडक्शन वीडियो में भी। और तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपका ये और ये एंगल वर्टिकली अपोजिट एंगल बना रहे हैं, यानी कि हम लिख सकते हैं कि angle B O C, angle B O C और A O D vertically opposite angle हो जाएंगे। तो लिखेंगे angle B O C equal to angle A O D, ये क्या हो जाएंगे, वर्टिकली अपोजिट एंगल हो जाएंगे। ठीक है, अब अगला पॉइंट हमको इसको देखना है कि अगला पॉइंट क्या दिया हुआ है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये जब परपेंडिकुलर होते हैं तो 90 डिग्री बनाते हैं। ए भी क्या है, परपेंडिकुलर है, और बोला है कि उस परपेंडिकुलर को बाइसेक्ट करने के लिए बोला है। तो पहले तो परपेंडिकुलर यानी कि यहाँ पर एंगल ए और बी 90 डिग्री बना रहा है, तो लिख सकते हैं कि सी बी ओ और डी ए ओ 90 डिग्री, यानी कि ईच 90। लिख सकते हैं angle C B O equal to angle D A O. यहाँ ये दोनों क्या हो जाएंगे, ईच 90 हो जाएंगे। अब हमको दूसरा वैल्यू मिल गया है, लेकिन पहले ही से एक चीज़ हमको गिवन है। क्या गिवन है कि यहाँ पर दिया हुआ है ए डी और बी सी इक्वल हमको गिवन है, तो लिख देंगे A D equal to B C, B C equal to A D लिखो चाहे A D equal to B C लिखो, दोनों एक ही बात है। ये हमारा क्या है, गिवन है, तो गिवन हम लोग राइट कर देंगे। उसके बाद हमको ये मिल गया तो लिख देंगे सो दैट या फिर देयरफॉर, लिखेंगे ट्रायंगल ओ सी बी कॉन्ग्रुएंट हो गया ट्रायंगल ओ डी ए का, तो लिख देंगे कि यह रीज़न कि यहाँ पर रीज़न लिख दिया जाएगा कि by angle angle side congruency rule, या देखिए ये भी एंगल, ये भी एंगल और ये साइड, एंगल एंगल साइड से ये क्या हो गया, कॉन्ग्रुएंट हो गया। तो यहाँ पर ये भी प्रूव हो गया। जब ये ट्रायंगल ये ट्रायंगल क्या हो गया, प्रूव्ड हो गया, तो हमको यहाँ पर प्रूव क्या करना था कि ये लाइन जो है बाइसेक्ट कर रहा है, बाइसेक्ट मतलब दो बराबर भागों में बांट रहा है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, अब हम आराम से लिख सकते हैं कि B O equal to O A। ये क्यों हो जाएगा, ये दोनों हो जाएंगे इसलिए क्योंकि ये सी पी सी टी से हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, सी पी सी टी से। तो सी पी सी टी से हो जाएंगे, तो यहाँ हम लोग सी पी सी टी से, यानी कि corresponding part of congruent triangle are equal, CPCT का ये फुल फॉर्म है। जब ये बाईस एक दूसरे के बराबर हो गया तो हम लोग लिख सकते हैं कि hence, hence C D bisects A B, proved हो गया। ठीक है दोस्तों, वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।